एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज हम देखेंगे Mastermind Of Gk का मास्टर वीडियो। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं उसी तरह का प्रश्न आपको प्रोवाइड कराऊंगा जिस तरह का प्रश्न आपको 12 जनवरी को पूछा गया था। ठीक है फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है फ्रेंड्स, अब जो भी वीडियो मैं प्रोवाइड कराऊंगा उसका हर एक प्रश्न है जो काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, इसलिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, लास्ट में कमेंट करके हमें बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन का लेवल बहुत ही अच्छा है। चलिए तो इस वीडियो का पहला प्रश्न देखते हैं। फ्रेंड्स, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए इस वीडियो को पहला प्रश्न को देखते हैं कि माओरी जनजाति का निवास क्षेत्र पाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, थोड़ा सा वक्त मिलेगा ताकि आपका प्रैक्टिस भी होता चले। मैं रिपीट को प्रश्न को दो बार रिपीट करूंगा, उतना देर में आप आंसर इसका सोच लीजिएगा, फिर मैं इसका अंतर आंसर बताऊंगा। पहला प्रश्न है कि माओरी जनजाति का निवास क्षेत्र पाया जाता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर आपका सी हो जाएगा, न्यूजीलैंड में। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह का प्रश्न पूछा जा रहा है। तो माओरी जनजाति का निवास क्षेत्र पाया जाता है कहाँ? तो न्यूजीलैंड में। चलिए प्रश्न नंबर दो देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर दो आपके सामने है कि एनू जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो एनू जनजाति कहाँ पाई जाती है? गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आपका बी हो जाएगा, एनू जनजाति जो आपको जापान में पाई जाती है। चलिए प्रश्न नंबर तीन को देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन आपके सामने है। प्रश्न नंबर तीन है कि अधिकतर भारतीयों का संबंध किस समूह से है? अधिकतर भारतीयों का संबंध किस समूह से है? तो गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा, ऑस्ट्रे ऑस्ट्रेलायड से है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑस्ट्रेलायड समूह से संबंधित है। अधिकतर भारतीयों का संबंध किस समूह से है? तो ऑस्ट्रेलायड समूह से संबंधित है। चलिए प्रश्न नंबर चार को देखिए। प्रश्न नंबर चार आपके सामने है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि याकूत लोगों का निवास क्षेत्र है। याकूत लोगों का निवास क्षेत्र क्या है? तो गेस कीजिए, ईरान, केन्या, रूसी टुंड्रा या जापान। तो प्रश्न नंबर चार का सही आंसर क्या होगा? तो प्रश्न नंबर चार का जो सही आंसर होगा आपका सी हो जाएगा, रूसी टुंड्रा प्रदेश में आपका याकूत लोग रहते हैं। चलिए प्रश्न नंबर पाँच को देखते हैं। प्रश्न नंबर पाँच बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका आंसर गेस कीजिएगा। इसमें दो तीन जिक्के बनेगा फ्रेंड्स, इसको डिस्क्राइब करेंगे। प्रश्न नंबर पाँच का आपके सामने है कि केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? ठीक है फ्रेंड्स, केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सी। ठीक है, भारत सरकार अधिनियम 1935। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसके नोट्स में जो लिखा हुआ है फ्रेंड्स, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी तीनों पॉइंट को याद रखें। देखिए इससे बहुत सारा प्रश्न बन रहा है। इस पहला पॉइंट में है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त कर। तो प्रश्न पूछा जाता है कि जो प्रांत में द्वैत शासन था वो किस अधिनियम के द्वारा समाप्त किया गया? तो किसके द्वारा समाप्त किया गया? 1935 के, भारत सरकार के 1935 के अधिनियम के द्वारा जो प्रांतों में द्वैत शासन था उसको समाप्त कर दिया गया तथा केंद्र में लागू किया गया। तो प्रश्न आपका यही था फ्रेंड्स कि केंद्र में कब, प्रश्न क्या था कि केंद्र में द्वैत शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? तो 1935 के अधिनियम के तहत स्थापित किया गया। और 1935 के अधिनियम के तहत ही जो प्रांत में द्वैत शासन था उसको समाप्त कर करके केंद्र में स्थापित किया गया। ठीक फ्रेंड्स, दो प्रश्न हो गया। अब देखिए ये पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट है कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन लागू किया गया था। प्रश्न पूछा जाता है कि प्रांत में द्वैत शासन किस अधिनियम के तहत लगाया गया, लागू किया गया था? तो उन्नीस सौ उन्नीस के। अब देखिए तीसरा पॉइंट है कि उन्नीस सौ नौ के अधिनियम के द्वारा मुसलमानों को सांप्रदायिक आधार पर निर्वाचन का अधिकार दिया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न इस तरह से रहेगा, आपको पूछा जा सकता है कि मुसलमानों को सांप्रदायिक आधार पर निर्वाचन का अधिकार दिया गया किस अधिनियम के द्वारा? तो उन्नीस सौ नौ के अधिनियम के द्वारा दिया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब आगे देखते हैं। हाँ फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर छह को देखें। प्रश्न नंबर छह आपके सामने है कि भारत में पहली बार लोक सेवा आयोग की स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई थी? पूछा जा रहा है भारत में पहली बार, ठीक है फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा कि भारत में पहली बार लोक सेवा आयोग की स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई थी? तो इसका सही आंसर गेस कीजिए क्या होगा। तो इसका सही आंसर आपका सी हो जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। और कब हुई थी फ्रेंड्स? तो ये भी डेट भी याद रखिए, उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो भारत में पहली बार लोक सेवा आयोग की स्थापना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस के तहत उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर नोट्स में लिखा हुआ है कि इस एक्ट के तहत ही भारत में पहली बार उन्नीस सौ छब्बीस में लोक सेवा आयोग का गठन किया गया था। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसी प्रश्न में कंफ्यूजन हुआ था फ्रेंड्स, क्योंकि बुक में गलत दिया हुआ था इसलिए कंफ्यूजन हो गया था। प्रश्न देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज के लिए किस प्रतिमान की संस्तुति की थी? तो किस प्रतिमान की संस्तुति की थी? एक स्तरीय, द्विस्तरीय, त्रिस्तरीय या चार स्तरीय? तो एक ये थे आपका सही आंसर इसका हो जाएगा बी, द्विस्तरीय संस्तुति के थे। पूछा जाए कि अशोक मेहता समिति का गठन कब हुआ था फ्रेंड्स? तो उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में हुआ था, इसे भी याद रखें। अशोक मेहता सती अशोक मेहता समिति का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में हुआ था, ये भी याद रखिए। देखिए नोट्स में लिखा हुआ है उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में इस समिति का गठन हुआ था। अगला प्रश्न है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा कि पंचायती राज, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ कह रहा है कि पंचायती राज, सॉरी, पंचायती राज प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? तो क्या होगा? केंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण या ये दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखिए जो पंचायती राज प्रणाली है वो आपको विकेंद्रीकरण के सिद्धांत पे आधारित है। किस पे? विकेंद्रीकरण के सिद्धांत पे। चलिए प्रश्न नंबर नौ को देखते हैं। प्रश्न नंबर नौ देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी प्रश्न है। मैंने पहले बता चुका हूं फ्रेंड्स कि इस वीडियो का जो जितना भी प्रश्न है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी प्रश्न को ध्यान से देखें और सभी को रट जाएं क्योंकि समय बहुत कम है। ग्राम न्यायालय कहलाता है, गेस कीजिए, ग्राम न्यायालय कहलाता है क्या? ग्राम सभा या न्याय पंचायत या ग्राम पंचायत या ग्राम अदालत। तो इसका सही आंसर क्या होगा? गेस कीजिए। ग्राम न्यायालय कहलाता है। तो देखिए जो ग्राम न्यायालय है वो क्या कहलाता है? इसका सही आंसर आपका बी हो जाएगा, न्याय पंचायत कहलाता है। ठीक है फ्रेंड्स, क्या कहलाता है? न्याय पंचायत कहलाता है। चलिए प्रश्न नंबर दस को देखते हैं। प्रश्न नंबर दस देखिए है कि मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ठीक फ्रेंड्स, देखिए कंफ्यूजन होता है इस टाइप का प्रश्न में। तो जो मंत्रिमंडल है उनकी बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसका प्रधानमंत्री हो जाएगा। कौन करते हैं? तो प्रधानमंत्री करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए नोट्स में लिखा हुआ है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर पूछा जाए कि राज्यसभा की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, तो कौन करता है? उपराष्ट्रपति करता है। कि कौन करता है? उपराष्ट्रपति। जबकि लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा की बैठक की अध्यक्षता करता है। ठीक फ्रेंड्स, तो यहाँ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, तो कौन करता है? प्रधानमंत्री करता है। चलिए प्रश्न नंबर बारह को देखिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। गेस कीजिएगा कि संसद द्वारा संकट काल की घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि के अंतराल में होना आवश्यक है? गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा? चौदह दिन, छः माह या तीन माह या एक माह। तो संसद द्वारा संकट काल की घोषणा का अनुमोदन कितनी अवधि के अंतराल में होना आवश्यक है? इसका सही आंसर आपका डी हो जाएगा, एक माह के अंतराल में होना आवश्यक है। चलिए प्रश्न नंबर तेरह को देखिए। प्रश्न नंबर तेरह आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा तक ही पद पर बन, बने रह सकते हैं? तो इसका सही आंसर क्या होगा? फिर से देखिए प्रश्न की निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा तक ही पद पर बने रह सकते हैं? तो गेस कीजिए, राज्यपाल, निर्वाचन आयुक्त या उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश या लोकसभा के अध्यक्ष। तो इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा राज्यपाल। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए इसमें नोट्स में लिखा हुआ वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखें। देखिए नोट्स में क्या लिखा हुआ है कि राज्यपाल एवं महान्यायवादी, याद रखिए फ्रेंड्स, राज्यपाल और कौन? महान्यायवादी राष्ट्रपति की इच्छा तक पद पर बने रहते हैं। राज्यपाल और महान्य महान्यायवादी, ठीक है। जबकि लोकसभा के अध्यक्ष को लोकसभा से पारित अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है। प्रश्न आपको ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि लोकसभा के अध्यक्ष को किस तरह से हटाया जा सकता है। तो किस तरह से हटाया जा सकता है? तो लोकसभा में, लोकसभा में क्या अविश्वास प्रस्ताव पारित कर करके लोकसभा अध्यक्ष को हटाया जा सकता है। ठीक फ्रेंड्स, तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि राज्यपाल एवं महान्यायवादी है जो राष्ट्रपति के इच्छा तक ही पद पर बने रहते हैं। प्रश्न नंबर चौदह को देखिए। प्रश्न नंबर चौदह है कि निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो गेस कीजिए। पहला है आपका भारत के सभी न्यायालयों को, बी में है आपका, ए में है भारत के सभी न्यायालयों को, बी में है संसद को, और सी में है राष्ट्रपति को, और डी में है सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों को। प्रश्न को एक बार फिर से देखें, सॉरी, प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा प्रश्न नंबर चौदह का, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा डी, यानी सर्वोच्च न्यायालय के, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों को दिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, नोट्स में लिखा हुआ है, ये भी याद रखें। नोट्स में देखिए आपका लिखा हुआ है कि सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद 32 के आधार पर, ये भी याद रखिए 32 के आधार पर एवं उच्च न्यायालय अनुच्छेद 226 के आधार पर मौलिक अधिकारों के संरक्षण में पाँच प्रकार की रीट जारी करती है। ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि पूछा जा सकता है कि सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद 32 के अनुसार और जो उच्च न्यायालय है वो अनुच्छेद 226 के अधिकार 226 के तहत मौलिक अधिकार के संरक्षण के लिए कितने प्रकार के रीट जारी करते हैं? तो पाँच प्रकार के रीट जारी करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न था, इसलिए जरूर याद रखें। थोड़ा वक्त लग रहा है फ्रेंड्स, लेकिन अच्छी तरह से देख ले। निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को। अगला प्रश्न को देखिए, प्रश्न नंबर पंद्रह को देखिए। प्रश्न नंबर पंद्रह है कि किसी अर्थव्यवस्था में मुद्रा के मूल्य और कीमत स्तर के बीच संबंध होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये इस टाइप का प्रश्न हमेशा पूछा जाता है फ्रेंड्स, ये वीवीआई प्रश्न है, सभी को रट ले। कह रहा है, गेस कीजिए इसका आंसर क्या होगा कि किसी अर्थव्यवस्था में मुद्रा के मूल्य और कीमत स्तर के बीच संबंध होता है, अनुलोम होता है, प्रतिलोम होता है, समानुपातिक होता है या स्थिर होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका प्रतिलोम होता है। ठीक है फ्रेंड्स, किसी अर्थव्यवस्था में मुद्रा के मूल्य और कीमत स्तर के बीच संबंध होता है तो प्रतिलोम होता है। पंद्रह का सही आंसर आपका बी हो जाएगा, प्रतिलोम। चलिए अगला प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न आपका है कि सार्वजनिक ऋण पर ब्याज किसका भाग है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, हूबहू इस टाइप का प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। कह रहा सार्वजनिक ऋण पर ब्याज किसका भाग है? ऑप्शन ए में है उद्यमियों द्वारा अंतर्भुगतान, बी में है सरकार द्वारा अंतरण भुगतान, सी में है राष्ट्रीय आय और डी में है परिवारों द्वारा ब्याज भुगतान। तो गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। सार्वजनिक ऋण पर ब्याज किसका भाग है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा बी हो जाएगा। ठीक है, सरकार द्वारा अंतरण भुगतान। प्रश्न नंबर सोलह का सही आंसर बी हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर सत्रह को देखिए। देखिए मुद्रा से संबंधित एक प्रश्न पूछा जाता है फ्रेंड्स, इसलिए मैं एक दो तीन प्रश्न इसमें शामिल किया हूं जो काफी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न नंबर सत्रह को देखिए, मुद्रा स्फीति किससे मापी जाती है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मुद्रा स्फीति है जो किससे मापी जाती है? ए में है मुद्रा आपूर्ति की कमी से, बी में मुद्रा आपूर्ति की अधिकता से, सी में है मुद्रा आपूर्ति के नियंत्रण से और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर जो सत्रह है इसका सही आंसर क्या होगा, गेस कीजिए। तो इसका आपका सही हो जाएगा मुद्रा आपूर्ति की अधिकता से। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर सत्रह का हो जाएगा सही आंसर बी। मुद्रा स्फीति किससे मापी जाती है? तो मुद्रा आपूर्ति की अधिकता से। प्रश्न नंबर अठारह को देखें। प्रश्न नंबर अठारह है कि मुद्रास्फीति किसके द्वारा परिकलित होती है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। मुद्रास्फीति किसके द्वारा परिकलित होती है? तो किसके द्वारा परिकलित होती है? परिकलित होती है तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा, थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा मुद्रास्फीति परिकलित होती है। किसके द्वारा? तो थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा। चलिए प्रश्न नंबर उन्नीस को देखिए। प्रश्न नंबर उन्नीस क्या है? प्रश्न नंबर उन्नीस है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैर संवैधानिक संस्था है? गेस कीजिए इसका आंसर क्या होगा। योजना आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग या चुनाव आयोग। निम्नलिखित में से कौन सी गैर संवैधानिक संस्था है? तो प्रश्न नंबर आपका जो उन्नीस है इसका सही आंसर आपका ए हो जाएगा, योजना आयोग है जो क्या है, गैर संवैधानिक संस्था है। ठीक है, प्रश्न नंबर उन्नीस का सही आंसर आपका ये हो जाएगा योजना आयोग। चलिए प्रश्न नंबर बीस को देखिए। प्रश्न नंबर बीस भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारतीय सांख्यिकी संस्थान आईएसआई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? भारतीय सांख्यिकी संस्थान आईएसआई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो गेस कीजिए, नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा डी, कोलकाता में है। चलिए प्रश्न नंबर इक्कीस को देखते हैं। प्रश्न नंबर इक्कीस आपके सामने है कि गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? गेस कीजिए फ्रेंड्स, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो पहला है में है आपका द्वितीय, बी में है चतुर्थ और सी में है पंचम और डी में है छठी। तो क्या होगा इसका सही आंसर? गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सी। ठीक है फ्रेंड्स, पंचम पंचवर्षीय योजना में यानी पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन का नारा दिया गया था। प्रश्न नंबर बाईस को देखें। प्रश्न नंबर बाईस आपके सामने है कि राष्ट्रीय कृषि ग्रामीण विकास नाबार्ड, ठीक है, नाबार्ड का फुल फॉर्म हो गया राष्ट्रीय कृषि ग्रामीण विकास नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना की अवधि में की गई थी? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। नाबार्ड की स्थापना पूछा जा रहा है।
तो इसका सही आंसर क्या होगा, गेस कीजिए। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा छठी, ठीक है। छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान ही आपका नाबार्ड की स्थापना हुआ था। कब हुआ था फ्रेंड्स? तो 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में, ठीक है। 12 जुलाई कितना, उन्नीस सौ बिरासी में नाबार्ड की स्थापना हुआ था फ्रेंड्स। इसे जरूर याद रखिएगा डेट के साथ, ठीक है। देखिए यहाँ पर नोट्स में लिखा हुआ है आपका कि नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी में हुई थी। किस पंचवर्षीय योजना के दौरान? तो छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान। अगला प्रश्न है, देखिए समिति से भी प्रश्न पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, इसलिए इससे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट दो तीन समिति को शामिल किया हूँ, ठीक फ्रेंड्स। मैं पहले बता चुका हूँ कि इस वीडियो का सारा प्रश्न है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए प्रश्न नंबर तेईस को देखिए, नरसिंह नरसिंहम समिति ने देश में बैंकिंग राज को कितने स्तरीय बनाने की संस्तुति की थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसमें दो प्रश्न बन रहा है फ्रेंड्स। पूछा जाता है कि नरसिंहम समिति किससे संबंधित है? तो बैंकिंग से संबंधित है, ठीक है। तो अब यहाँ प्रश्न है कि नरसिंहम समिति ने देश में बैंकिंग राज्य को कितने स्तरीय बनाने की संस्तुति की थी? तो गेस कीजिए इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर आपका होगा सी, चार स्तरीय, चार स्तरीय की संस्तुति की थी, ठीक है फ्रेंड्स। तो प्रश्न नंबर तेईस का हो जाएगा आपका सी, चार स्तरीय। प्रश्न नंबर चौबीस को देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है कि तारपोर समिति, तारपोर समिति निम्नलिखित में से किससे संबंधित थी? तो तारपोर संबंधित किससे संबंधित थी? तारपोर समिति किससे संबंधित थी? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा बी, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूर्ण पूंजी लेखा परिवर्तनीयता, ठीक है। प्रश्न नंबर चौबीस का सही आंसर हो जाएगा तारपोर समिति का संबंध पूर्ण पूंजी लेखा परिवर्तनीयता से था, ठीक है। तो चौबीस का सही आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर पच्चीस को देखिए। प्रश्न नंबर पच्चीस है फ्रेंड्स क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी समिति गरीबी रेखा के निर्धारण से संबंधित है? कौन सी समिति है जो गरीबी रेखा के निर्धारण से संबंधित है? ऑप्शन ए में तेंदुलकर समिति, मल्होत्रा समिति, मेहता समिति और या तो उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपको तेंदुलकर समिति, ठीक है फ्रेंड्स। निम्नलिखित में से कौन सी समिति गरीबी रेखा के निर्धारण से संबंधित है? तो तेंदुलकर संबंधी समिति है जो गरीबी रेखा के निर्धारण से संबंधित है, ठीक है फ्रेंड्स। इसके पहले मैं जब टॉपिक वाइज पढ़ा रहा था फ्रेंड्स, तो उसमें मैं सभी को ट्रिकली बता दिया हूँ। अगर आप वो सब वीडियो नहीं देखे फ्रेंड्स तो फटाफट जाकर ये प्ले लिस्ट में जरूर देख लें, ठीक है। अगला प्रश्न को देखें। अगला प्रश्न आपका है छब्बीस नंबर प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि लोहे की वस्तुओं में जंग क्या बनने से लग जाती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो गेस कीजिए, चूँकि फ्रेंड्स दिन ब दिन है जो एग्जाम में जो प्रश्न पूछा जा रहा है उसका लेवल है टफ किया जा रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब थोड़ा सा क्या है, हम लोग को तैयारी भी डीपली करना पड़ेगा। तो देखिए लोहे पहले पूछा जाता था कि लोहे में जंक लगने से लोहे का बार घटेगा या बढ़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन अब इस टाइप का प्रश्न नहीं पूछा जाता है। देखिए प्रश्न ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोहे की वस्तुओं में जंक क्या बनने से लग जाती है? तो इसका सही आंसर गेस कीजिए, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा बी, फेरस और फेरिक हाइड्रोक्साइड के मिश्रण से लगती है। ठीक है फ्रेंड्स, लोहे की वस्तुओं में जंग क्या बनने से लग जाती है, तो इसका सही आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर सत्ताईस को देखिए। प्रश्न नंबर सत्ताईस आपके सामने है कि रासायनिक रूप से शुष्क हिम क्या है। रासायनिक रूप से शुष्क हिम क्या है? ठीक है फ्रेंड्स, देखिए इस टाइप से भी प्रश्न घुमा करके पूछा जा सकता है, डायरेक्ट नहीं पूछा गया है। इसमें शुष्क हिम यानी कि क्या हो गया, सूखा बर्फ के बारे में पूछा जा रहा है, ड्राई आइस के बारे में पूछा जा रहा है। तो ड्राई आइस किसका क्या होता है फ्रेंड्स, सभी जानते होंगे, सूखा बर्फ के बारे में पूछा जा रहा है यानी शुष्क हिम। तो प्रश्न नंबर सत्ताईस का सही हो जाएगा ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को ही ड्राई आके ड्राई आइस यानी सूखा बर्फ कहा जाता है। प्रश्न नंबर सत्ताईस का आंसर बी हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर अट्ठाईस को देखिए कि रासायनिक परिवर्तन की प्रक्रिया है, रासायनिक परिवर्तन की प्रक्रिया है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए इससे आपको एक प्रश्न पूछा गया था फ्रेंड्स, तो इसे भी जरूर याद रखें। गेस कीजिए इसमें कौन सा प्रक्रिया है जो रासायनिक प्रतिक्रिया है, सॉरी रासायनिक परिवर्तन की प्रक्रिया है। तो प्रश्न ऑप्शन बताता हूँ फ्रेंड्स, ए में साधारण लवण का जल में घुलना, बी में प्रभाजी आसवन से पेट्रोलियम का शोधन, सी में है मोटर कारों में पेट्रोल का दहन और डी में है पेट्रोल और एथिल एल्कोहल का मिलाना। तो इसमें से कौन है चारों में से जो एक है जो आपको रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा। मोटर कारों में पेट्रोल का दहन है जो क्या है, रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण है। ठीक है फ्रेंड्स, रासायनिक परिवर्तन कहने का तात्पर्य है कि जब रासायनिक परिवर्तन होता है तो तत्व या वस्तु के जो गुण और धर्म है रंग रूप में बदलाव हो जाता है। ठीक फ्रेंड्स, यानी एक बार रासायनिक परिवर्तन करने के बाद वह पुनः अपने रूप में नहीं आ सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका सही आंसर आपका सी हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर उनतीस को देखें। प्रश्न नंबर उनतीस है कि तापमान की केल्विन पैमाने पर जल का क्वथनांक है। तो तापमान की केल्विन पैमाने पर जल का क्वथनांक कितना है फ्रेंड्स, गेस कीजिए। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर। ठीक है, कितना, तीन सौ तिहत्तर केल्विन। तापमान की केल्विन पैमाने पर जल का क्वथनांक कितना है, तो हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर। ठीक है फ्रेंड्स, अगला प्रश्न को देखते हैं। देखिए नोट्स में जो लिखा हुआ है फ्रेंड्स ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर याद रखें। ठीक है फ्रेंड्स, लिखा हुआ है जल में अशुद्धि मिलाने पर उसका बॉइलिंग पॉइंट यानी अर्थात क्वथनांक बढ़ जाता है। प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है, कि अगर जो पानी में या जल में अशुद्धि मिला दिया जाए तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है यानी क्वथनांक है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो बढ़ जाएगा। ठीक है, दाब बढ़ने पर भी जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। तो दोनों जो पॉइंट है फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। पूछा जा सकता है कि दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक अर्थात बॉइलिंग पॉइंट पर क्या प्रभाव पड़ेगा, घटेगा, बढ़ेगा या एक समान रहेगा, तो बढ़ जाता है। ठीक है, अशुद्धि मिलाने से भी और दाब बढ़ाने से भी क्या है, जल का क्वथनांक बढ़ जाता है।
हाँ फ्रेंड्स, तो प्रश्न नंबर तीस देखिए, प्रश्न नंबर तीस पूछा जा रहा है कि तारपीन का तेल निम्नलिखित लकड़ी से निकाला जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए किस तरह से प्रश्न पूछा गया था, इसमें सभी इंग्लिश टर्म दे दिया है। तो तारपीन का तेल निम्नलिखित लकड़ी से निकाला जाता है, तो इस गेस कीजिए क्या होगा इसका सही आंसर, जनीटम, माइकास, सी में है सिड्रस और डी में है पाइन। ठीक है फ्रेंड्स, तो तारपीन का तेल है जो किससे निकाला जाता है, गेस कीजिए, तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, पाइन। ठीक है, पाइन मतलब क्या होता है, चीड़ होता है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है पाइन मीन्स क्या होता है, चीड़ होता है। ठीक है, तो प्रश्न क्या था, तारपीन का तेल निम्नलिखित लकड़ी से निकाला जाता है, पाइन अर्थात चीड़ से। ठीक है, चीड़ के पेड़ से निकाला जाता है, तो आपको इस पर भी ध्यान देना पड़ेगा फ्रेंड्स। चलिए प्रश्न नंबर इकतीस को देखिए। प्रश्न नंबर इकतीस है जो इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है फ्रेंड्स, इसका कमेंट करके हमें आप जवाब बताइएगा। ठीक है, देखिए क्या है प्रश्न आप लोग के सामने है। प्रश्न इकतीस नंबर प्रश्न है कि सभी अम्लों में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अनिवार्य रूप से होता है। ठीक है फ्रेंड्स, कौन सा तत्व है जो कोई भी किसी भी प्रकार का अम्ल हो उसमें वो विद्यमान रहता है, यही पूछा जा रहा है। तो सभी अम्लों में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अनिवार्य रूप से होता है। ऑप्शन आपके सामने, ए में है ऑक्सीजन, बी में क्लोरीन, सी में सल्फर और डी में हाइड्रोजन। तो इसका जवाब हमें कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। ठीक फ्रेंड्स, तब मैं इसी तरह से आपको कंटिन्यू वीडियो एग्जाम तक प्रोवाइड करता रहूँगा फ्रेंड्स। सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न वाला रहेगा फ्रेंड्स, सभी में ऑप्शन के साथ रहेगा और जिस टाइप का प्रश्न पूछा गया था फ्रेंड्स उसी टाइप का प्रश्न मैं आपको प्रोवाइड करता रहूँगा फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट जरूर करिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद फ्रेंड्स। इसका अगर आप पीडीएफ पढ़ना चाहते हैं तो मैं आप एक, एक घंटा बाद आपको जो इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है उसमें इसका लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा। जो मेरा वेबसाइट का लिंक होगा फ्रेंड्स, उस पर आप जा करके पढ़ सकते हैं।